फर्स्ट एमसीक्यू अपना कुछ इस प्रकार है। A patient presented with following serum parameters. एक पेशेंट है जिसके कुछ इस प्रकार से पैरामीटर्स है, सीरम पैरामीटर्स। देखिए क्या क्या बता रहा है। Normal serum ALP, normal PTH level and increased calcium and phosphorus most likely cause. अब इसका जो है वो मोस्ट लाइकली कॉज क्या हो सकता है इस प्रकार के सीरम पैरामीटर का? विटामिन डी इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे हाइपर पैराथायरॉयडिज्म की वजह से, ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से या फिर ऑस्टियोमलेशिया की वजह से। What is the possible reason? अच्छा एमसीक्यू है, ठीक है। अपन जो एमसीक्यू सोल्व कर रहे हैं कौन से एमसीक्यू हैं अभी? प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज हैं। तो देखिए अगर किसी को एएलपी से यहाँ पे पता नहीं लग रहा है कि एएलपी का मीनिंग क्या होता है, एएलपी का मतलब होता है एल्कलिन फॉस्फेटेज। क्या मीनिंग होता है एएलपी का? एल्कलिन फॉस्फेटेज। तो नॉर्मल है, पीटीएच लेवल भी यहाँ पे नॉर्मल है। तो देखो यहाँ पे तो बता दिया गया आपको कि नॉर्मल पीटीएच लेवल है, तो हाइपर पैराथायरॉयडिज्म तो आपका पहले से एक्सक्लूड हो रहा है यहाँ पे, अगर आप सही से थोड़ा एमसीक्यू को समझ पा रहे हैं तो ठीक है। अब बता दो क्या आंसर रहेगा इसका। क्या ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोमलेशिया के अंदर कैल्शियम लेवल बढ़ता है या पीओ फोर लेवल बढ़ता है या कम होता है? तो देखिए यहाँ पर अपना आंसर जो रहेगा वो रहेगा विटामिन डी जो है वो यहाँ पे क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। आप सभी को पता है कि विटामिन डी जो है वो इंटेस्टाइन के ऊपर भी काम करता है, किडनी के ऊपर भी काम करता करता है, बोन के ऊपर भी काम करता है। तो वो वहां से क्या करवाता है, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, ठीक है। तो बॉडी के अंदर क्या देखने को मिलेगा आपको, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस का लेवल जो है वो बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। तो अपना आंसर क्या रहेगा इस एमसीक्यू का, विटामिन डी यहाँ पे क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब देखिए सबसे पहले इंटेस्टाइन के ऊपर या फिर इंटेस्टाइन में किस प्रकार से जो है वो विटामिन डी जो है काम करता है। इंटेस्टाइन पे जो विटामिन डी है वो क्या करेगा, इंक्रीज कर देगा किसका, कैल्शियम का एंड फॉस्फेट के एब्जॉर्प्शन को किसकी मदद से, बाय 125 डाईहाइड्रोक्सी कोलेकैल्सीफेरॉल। बाय किसकी मदद से कर रहा है यहाँ पे, 125 डाईहाइड्रोक्सी कोलेकैल्सीफेरॉल की मदद से। एमसीक्यू बन सकता है आपका कि इंटेस्टाइन से जो है वो कैल्शियम एंड फॉस्फोरस के एब्जॉर्प्शन में कौन हेल्प करता है, तो 125 डाईहाइड्रोक्सी कोलेकैल्सीफेरॉल। अब देखो यहाँ पर आपको जो एग्जाम के अंदर ये अगर आपको नहीं देखने को मिले तो आपको क्या देखने को मिल सकता है, 125 O H two D three, ठीक है। इस प्रकार से भी जो है आपको वहाँ पे एक क्वेश्चन में लिखा हुआ देखने को मिल सकता है, तो दोनों आपको पता होने चाहिए क्या मीनिंग रहता है इनका। और इसे अगर हम इन दोनों को कंबाइंड करके एक फॉर्म में लिखना चाहें तो हम क्या लिख सकते हैं, कैल्सीट्रायोल। क्या होता है कैल्सीट्रायोल, और ये क्या है, active form of vitamin D, ठीक है। विटामिन डी की एक्टिव फॉर्म कौन होता है, तो कैल्सीट्रायोल। ये भी एमसीक्यू आपको जैसे kgmu के अंदर, nimhans के अंदर पूछने को मिल सकता है, ठीक है। बाकी जैसे ये एमसीक्यू अपना है, ये एम्स का एमसीक्यू है, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं इसी टॉपिक के अंदर। सेकंड एमसीक्यू आप यहीं से देख सकते हैं, most abundant form of vitamin D in plasma. Plasma के अंदर विटामिन डी सबसे ज़्यादा कौन सी फॉर्म में देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, कैल्सीट्रायोल नहीं होगा, क्योंकि ये तो इसकी क्या है, एक्टिव फॉर्म है, ठीक है। आगे रिएक्शंस हो गए, यहाँ पे एक्टिव फॉर्म बनती है, बट मोस्ट एबंडेंट आपको जब देखने को मिलेगा इसे अपन क्या बोलेंगे, 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी, ठीक है। Most abundant form of vitamin D पूछे तो आपका आंसर क्या रहेगा, 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी। इसे अपन शॉर्ट के अंदर 25 ओ एच डी करके भी प्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू बनता है यहीं से एक और, vitamin D form found in skin. Skin के अंदर कौन सी फॉर्म पाई जाती है विटामिन डी की, तो ये होती है 7 dehydro cholesterol, seven dehydro cholesterol के फॉर्म में देखने को मिलती है। अब ये क्या होता है, यूवी रेज के अंदर क्या होता है, कन्वर्ट होता है किसके अंदर, विटामिन डी थ्री के अंदर। ठीक है, तो ये कुछ अपने एमसीक्यूज थे जो एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। और अभी तक हमने क्या देखा कि इंटेस्टाइन जो है वो किस प्रकार से कैल्शियम एंड फॉस्फोरस का यहाँ पे एब्जॉर्प्शन करवाती है, क्या बनता है, क्या प्रोडक्ट बनता है हमारे पास में। इस एमसीक्यू का अपना आंसर क्या रहेगा, option number A, vitamin D का लेवल यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, इंक्रीज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखिए किडनी, किडनी के ऊपर किस प्रकार से विटामिन डी जो है वो एक्ट करेगा। किडनी के लिए क्या करता है, डिक्रीज कर देगा ये किसके लिए, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस के एक्सक्रिएशन को। ठीक है, डिक्रीज कर देगा कैल्शियम एंड फॉस्फोरस के एक्सक्रीशन को यहाँ पे डिक्रीज कर देगी किडनी से। और बोन्स के लिए जो है विटामिन डी किस प्रकार से काम करेगा, ये रेगुलेट करता है किसको, बोन रिजॉर्प्शन को। ये कुछ एमसीक्यूज थे रिगार्डिंग विटामिन डी से रिलेटेड, किस प्रकार से बॉडी पे एक्ट करता है। अब देखिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्यों करेक्ट नहीं होगा, इसके बारे में हम देखें तो यहाँ पे क्या बताया गया है, हाइपर पैराथायरॉयडिज्म। जब हाइपर पैराथायरॉयडिज्म होता है तो आपको क्या देखने को मिलेगा, सीरम एएलपी एंड कैल्शियम का लेवल तो कैसा मिलेगा, बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा, एंड डिक्रीज मिलेगा किसका, पीओ फोर का लेवल। क्योंकि जो पैराथायरॉयड हार्मोन जो होता है वो क्या करेगा, फॉस्फोरस को वाया किडनी एक बॉडी से एक्सक्रिएट करवाने में काम करेगा। तो यहाँ पे फॉस्फोरस का लेवल कम मिलेगा, मगर यहाँ पे आपको क्या बताया गया, फॉस्फोरस का लेवल जो है वो इंक्रीज बताया गया, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से गलत हो रहा है। नेक्स्ट देखिए ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर ऑल सीरम पैरामीटर्स कैसे होते हैं, नॉर्मल रहते हैं, क्योंकि ऑस्टियोपोरोसिस एक नॉर्मल कंडीशन है तो वहाँ पे सीरम पैरामीटर्स भी क्या रहेंगे, नॉर्मल रहेंगे। देखो लास्ट बचता है क्या, ऑस्टियोमलेशिया। ऑस्टियोमलेशिया जो है वो क्या डाइटरी डिफिशियंसी होगी किसकी, विटामिन डी की, ठीक है, जिससे आपको क्या देखने को मिलेगा, डिक्रीज देखने को मिलेंगे क्या, कैल्शियम प्लस फॉस्फोरस, ठीक है, दोनों का लेवल यहाँ पे डिक्रीज देखने को मिलेगा, इसलिए ऑस्टियोमलेशिया भी करेक्ट यहाँ पर नहीं होगा। तो ठीक है, अपना आंसर क्या रहा फर्स्ट एमसीक्यू का, विटामिन डी इंक्रीज किस प्रकार से होता है, सारा कुछ हमने समझ लिया। अलग अलग स्टेप्स होती है, इंटेस्टाइन के थ्रू किस प्रकार से होता है, एक्टिव होता है, कहाँ एक्टिव होता है, किडनी क्या करती है, स्किन के थ्रू कैसे एब्जॉर्ब होता है, तो वो सारी जो स्टेप्स है वो सभी ईजी स्टेप्स है एग्जाम्स के अंदर। आजकल जो मैंने ये मेन मेन एमसीक्यूज बताए हैं यही पूछे जा रहे हैं, क्योंकि यही एमसीक्यूज उन स्टेप से निकल के आए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम उनकी फिजियोलॉजी समझने लगे तो फिजियोलॉजी आपसे एग्जाम के अंदर नहीं पूछी जाती है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, यहाँ तक किसी के कोई डाउट हो तो आप बता सकते हैं कमेंट्स के अंदर। नेक्स्ट एमसीक्यू देखिए, three point bony relationship has diagnostic value in, ठीक है, क्या पूछा गया है, थ्री पॉइंट बोनी रिलेशनशिप आपको कौन से डायग्नोस्टिक वैल्यू के अंदर हेल्प करेगी या फिर क्या आपको डायग्नोसिस करने में हेल्प करेगी, कहाँ पे फ्रैक्चर होगा तो वो वहाँ पे थ्री पॉइंट बोनी रिलेशनशिप काम आएगा। एल्बो फ्रैक्चर के अंदर, मोन्टेजिया फ्रैक्चर के अंदर, गैलेजी फ्रैक्चर के अंदर या फिर कॉलेज फ्रैक्चर के अंदर। क्या आंसर रहेगा यहाँ पे? तो अपना आंसर जो यहाँ पे रहेगा वो रहेगा एल्बो फ्रैक्चर के अंदर, ठीक है। एल्बो फ्रैक्चर के अंदर आप क्या देखते हो, थ्री पॉइंट बोनी रिलेशनशिप देखते हैं। कैसे देखते हैं, जब हमारा एल्बो क्या रहेगा, फ्लेक्स रहेगा, ठीक है, अपन अपने हाथ को क्या करते हैं, फ्लेक्स करके रखते हैं, तो देखिए पीछे जो है वो इस प्रकार की एक ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलती है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, कोहनी बोलते हैं इसको अपन, जो अपना मेन पार्ट रहता है। इस प्रकार का आपको एक ट्रायंगुलर शेप देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या है, मीडियल वन, ये क्या है, लेटरल, ठीक है। ड्यूरिंग फ्लेक्शन की बात कर रहा हूं मैं सबसे पहले तो फ्लेक्शन के अंदर इस प्रकार का आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलता है एल्बो का, जब अपन पीछे से देखते हैं तब। और ये जो नीचे का पार्ट है इसे अपन क्या बोलते हैं, ओलेक्रानोन। ये क्या हो गया, ओलेक्रानोन। तो जब हम एल्बो को फ्लेक्स पोजीशन के अंदर रखते हैं या फिर हैंड को अपन जब फ्लेक्स पोजीशन के अंदर रखते हैं तो एल्बो के ऊपर आपको थ्री बोनी पॉइंट मिलेंगे आपको यहाँ पे, ठीक है। वन पॉइंट लेटरल वाला दो और एलोक्रानोन थ्री पॉइंट, ठीक है। तो ये नॉर्मल कंडीशन है अपनी, ठीक है। और फ्लेक्शन के अंदर, और ये तो था फ्लेक्शन के अंदर, और जब हम एक्सटेंशन में रखेंगे तो ये जो तीनों ही बोनी पॉइंट है एक दूसरे के सिमिलर एक जगह आके आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, नॉर्मल कंडीशन। यहाँ में यहाँ पर किसी तरह का फ्रैक्चर नहीं है।
तो इसी थ्री पॉइंट बोनी रिलेशनशिप की बात की गई थी, जो डायग्नोस्टिक वैल्यू में कहाँ पे काम आती है, एल्बो फ्रैक्चर के टाइम पे काम में आता है। और देखिए ये अभी क्या हॉरिजॉन्टल लाइन के अंदर, जब हमने हैंड को क्या कर दिया, फिर एक्सटेंड कर दिया तब। अब देखिए जब ओलेक्रानोन का फ्रैक्चर होगा, ठीक है, फ्रैक्चर होगा ओलेक्रानोन का, तो क्या होगा, ये जो यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है ये यहाँ पे डिसरप्ट हो जाएगी, ठीक है, डिस्टर्ब हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या काम आ गया, ओलेक्रानोन कहाँ अपन कौन सा जो है वो पॉइंट बनाता है, एल्बो के अंदर आप पढ़ते हो इसके अंदर, ठीक है। Elbow fracture means olecranon fracture हो गया तो वो एल्बो फ्रैक्चर काउंट होता है वहाँ पे। तो जब एक्सटेंशन के टाइम पे आप देखोगे तो हो सकता है ओलेक्रानोन का लेवल अपर साइड में या लोअर साइड के अंदर देखने को मिले आपको, तो ये जो रिलेशनशिप है इसका ये मेंटेन यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, एल्बो फ्रैक्चर। अब देखिए ये क्या है, मीडियल एपिकॉन्डाइल और ये है लेटरल एपिकॉन्डाइल। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू अपना। बाकी Monteggia fracture, Galeazzi fracture, Colles fracture के आगे मैंने एमसीक्यूज बनाए हुए हैं, इसलिए मैं यहाँ पे सोल्व नहीं करवाऊंगा, आगे हम पढ़ते जाएंगे तब सोल्व करेंगे। जेफरसन फ्रैक्चर, जेफरसन फ्रैक्चर के बारे में आपसे पूछा गया था एग्जाम के अंदर एक बार। तो जेफरसन फ्रैक्चर क्या होता है, सी टू में fracture, C one fracture, fracture of talus या फिर एटलांटो एक्सियल डिसलोकेशन, क्या रहेगा आंसर? जेफरसन फ्रैक्चर कौन सी कंडीशन में देखने को मिलता है? तो देखिए जेफरसन फ्रैक्चर के बारे में क्लियर यहाँ पे बताया जाता है कि जेफरसन फ्रैक्चर हम किसे बोलेंगे। तो जेफरसन फ्रैक्चर में sudden severe load on the top of head, जिसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा, ब्रस्टिंग फोर्स डेवलप होगा। और ये फोर्स कहाँ पे लगेगा, रिंग ऑफ टेलस पे। टेलस नहीं होगा, एटलस होगा, ठीक है, क्योंकि जो फर्स्ट सर्वाइकल होती है उसे अपन क्या बोलते हैं, एटलस। सी वन को हम क्या बोलते हैं, एटलस।
तो आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर रहेगा, cervical one fracture. First vertebra कौन सी रहती है, एटलस, और जो सी टू होती है उसको आप क्या बोलते हो, एक्सिस, ठीक है। और इन दोनों के बीच के जॉइंट को आप क्या बोलोगे, एटलांटो एक्सियल जॉइंट, ठीक है। तो आपका देखो यहाँ पे क्या मैंने बताया था, सडन सीवियर लोड होगा टॉप ऑफ द हेड पे, जिसकी वजह से बस्टिंग फोर्स है, बस्टिंग फोर्स लगेगा, जिसकी वजह से रिंग ऑफ एटलस के ऊपर क्या होगा, यहाँ पर फ्रैक्चर देखने को मिलेगा। तो रिंग ऑफ एटलस, एटलस आपकी कौन सी बोन होती है, सर्वाइकल वर्टिब्रा की फर्स्ट बोन होती है एटलस। तो जेफरसन फ्रैक्चर जो होता है वो कहाँ पे होगा, सी वन फ्रैक्चर के अंदर। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू अपना। चलिए एक और टर्म देखने को मिलती है आपको, इसे हम क्या बोलते हैं, हैंगमैन फ्रैक्चर। तो हैंगमैन फ्रैक्चर के अंदर क्या होता है, सी टू का यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, फ्रैक्चर देखने को मिलता है। मतलब एक्सियल जो आ, रहती है बोन, ठीक है, सर्वाइकल वर्टिब्रा के अंदर एक्सियल बोन रहती है, वहां पर उसका क्या रहता है, एक्सिस बोन रहती है, उसका वहां पे क्या होता है, फ्रैक्चर होता है, ठीक है। जब हैंग करते हैं किसी को तो वहां पे सी टू के अंदर फ्रैक्चर होता है, ठीक है। और यहाँ पे इस जॉइंट का हमें नेम भी एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, एटलांटो एक्सियल जॉइंट। नेक्स्ट देखिए, एटलांटो एक्सियल जॉइंट का जब डिसलोकेशन होता है तो डिसलोकेशन सबसे ज़्यादा कौन सी साइड में होता है, ठीक है। अगर आपको साइड का पूछे कि डिसलोकेशन सबसे ज़्यादा कौन सी साइड में देखने को मिलता है, तो ये होता है एंटीरियरली। नेक्स्ट एमसीक्यू बनेगा यहाँ से, ट्रीटमेंट क्या करोगे आप, यहाँ पे कौन सा ट्रैक्शन यूज में लोगे, तो स्कल ट्रैक्शन। और भी आगे डीप अगर एग्जामिनर पूछे, वो पूछ ले कि भाई कौन से प्रकार का स्कल ट्रैक्शन काम में लोगे या फिर क्या यहाँ पे पेशेंट के अप्लाई करोगे, तो एक जैकेट आती है, क्या नाम है इस जैकेट का, ताकि क्योंकि हमें तो क्या करवाना है, इमोबिलाइज करवाना है, ठीक है। स्कल ट्रैक्शन जो मेनली इमोबिलाइजेशन के अंदर ही काम आते हैं, क्योंकि ये बोन के अंदर डायरेक्टली जाके लगता है। तो देखो यहाँ पे जो आ, इसका जो टाइप है वो हम क्या बोलेंगे इसके अंदर, मिनेरवा जैकेट, ठीक है। मिनेरवा जैकेट जो है वो यहाँ पे काम में ली जाती है। इसी के साथ ही सर्वाइकल बोन का एक और फ्रैक्चर होता है। देखो सी वन पढ़ लिया, मेन बोन जो थी सी वन पढ़ लिया, और इसके बाद में जो इसके बाद में सेकंड मैन थी वो हमने पढ़ लिया सी टू का, दोनों का फ्रैक्चर पढ़ लिया, जेफरसन और हैंगमैन फ्रैक्चर, आगे से आप कभी नहीं भूलोगे इसके बारे में। एक और टाइप का फ्रैक्चर होता है, क्या नाम होता है इसको, क्ले सोवेलर फ्रैक्चर।
ठीक है, क्ले सोवेलर फ्रैक्चर ये कहाँ पर देखने को मिलता है आपको? Lower cervical bone and upper thoracic bones के अंदर। ठीक है, इन दोनों में मिक्स में जो फ्रैक्चर देखने को मिलेगा उसे अपन क्या बोल देंगे, प्ले सोवेलर फ्रैक्चर। ये कुछ फ्रैक्चर्स के टाइप्स हैं जो अपन यहाँ पे अपनी रेगुलर क्लासेस के अंदर पढ़ते हैं। वहाँ पे मैं इसको और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, मगर यहाँ पे जैसे अपने ये एमसीक्यू कम थ्योरी क्लासेस अपनी ज़्यादा रहती है, ठीक है, तो अपन तो एमसीक्यू के एमसीक्यू के फॉर्म के अंदर अपनी थ्योरी क्लास पढ़ते हैं। अपन यहाँ पे कहाँ कहाँ से नया एमसीक्यू बन सकता है और बना हुआ है, तो इस बेसिस के ऊपर क्लास चलती है। तो अगर आपको कुछ यहाँ पे नया सीखने को मिलता है तो साथ साथ में आप अपने नोट्स के अंदर नोट डाउन भी करते चलिएगा, ताकि आपके जब रिवीजन करोगे तो आपको ये क्लासेस वापस से रिपीट करने की नीड नहीं पड़ेगी। ओके, चलिए next MCQ, hangman fracture is, okay हमने लास्ट एमसीक्यू के अंदर सोल्व कर लिया था। चलिए ऑप्शन बता देता हूँ, C one ring fracture, C two odontoid process of fracture, C two para inter articular fracture या फिर सी सेवन फ्रैक्चर। क्या आंसर रहेगा? ये तो बता ही दिया था मैंने आपको, सी टू के अंदर क्या होता है, फ्रैक्चर होता है, तो वो कौन सा होता है, हैंगमैन फ्रैक्चर। ठीक है, इसे अपन क्या बोलते हैं, इस टाइप के फ्रैक्चर को हम क्या बोलेंगे, जो आपको यहाँ पे ऑप्शंस के अंदर दिखा है। अगर नॉर्मली आपको पूछ लेता कि हैंगमैन फ्रैक्चर मीन्स यहाँ पर सी टू, मगर ऑप्शन में देखिए आपको पैरा इंटर आर्टिकुलर फ्रैक्चर भी साथ में ऐड किया हुआ है, तो ये कब देखने को मिलता है, यहाँ पर जो होता है वो बायलेटरल फोर्स लगता है, और बायलेटरल फोर्स कब लगेगा, जब जुडिशरी हैंगिंग होगी, तब जुडिशियल हैंगिंग होता है तो उस टाइम बायलेटरल फोर्स लगता है, दोनों तीनों साइडों से फोर्स लगता है, तो वहां पर जो है वो पैरा इंटर आर्टिकुलर फ्रैक्चर होता है सी टू का, तो इसे अपन क्या बोलते हैं, हैंगमैन फ्रैक्चर। ठीक है, ये सी टू का भी और यहाँ पे आपको थोड़ा एक्सटेंड वर्जन में दिखा दिया कि भाई और साथ साथ में क्या यहाँ पे ऐड हो सकता है एमसीक्यू के अंदर या फिर ऑप्शन के अंदर, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। चलिए नेक्स्ट, इसका आपने बताया था सी सेवन के बारे में या फिर C five, C six, C seven और थोरेसिक वन टू वर्टिब्रा के अंदर मैंने क्या बताया था, क्ले सोवेलर फ्रैक्चर, इसके बारे में। सी वन का मैंने आपको क्या बताया था, सी वन का मैंने आपको बताया था जेफरसन फ्रैक्चर। ठीक है, और सी टू ओडेंटॉइड प्रोसेस का फ्रैक्चर यहाँ पे देखो, इसीलिए ये एमसीक्यू बनाया गया था। देखो यहाँ पे ओडेंटॉइड प्रोसेस है और यहाँ पे पैरा इंटर आर्टिकुलर फ्रैक्चर है, तो इसलिए ओडेंटॉइड में अगर आपको कोई वहाँ पे करेक्ट कर दोगे तो एग्जाम में एमसीक्यू गलत हो जाएगा आपका। अगर यहाँ पे नॉर्मल पूछा है सी टू तो वो करेक्ट है, मगर इसको भी यहाँ पे उसने समझा दिया है, अलग से लिखा है, तो कुछ तो वहाँ पे रीज़न होगा उसका लिखने का, इसीलिए ये एमसीक्यू मैंने यहाँ पे ऐड किया था ताकि आपके इससे रिलेटेड अगर कुछ एमसीक्यू आए, अगर वो आपको कंफ्यूज करे तो इससे ज़्यादा वो एमसीक्यू कंफ्यूज आपको नहीं करेगा, सेम टाइप का एमसीक्यू आपको देखने को मिल सकता है। Next MCQ, connection of Haversian canal are by. Haversian canal के लिए, कैनाल के साथ में किस प्रकार का कनेक्शन बनता है, कौन कनेक्शन बनाता है? कैनालिकुलाई, वॉल्कमैन्स कैनाल, ऑस्टियोन या फिर सेंट्रल कैनाल। हैवर्जियन कैनाल के साथ में किसका कनेक्शन रहता है? हैवर्जन कैनाल के साथ में किसका कनेक्शन रहता है? कैनालिकुलाई, वॉल्कमैन कैनाल, ऑस्टियोन या फिर सेंट्रल कैनाल। तो देखिए क्या होता है, सबसे पहला एमसीक्यू यहां से, basic structural unit of laminar bone क्या होता है? ऑस्टियोन। फर्स्ट एमसीक्यू रेडी आपका। अब देखिए यही ऑस्टियोन जो है इसके चारों ओर सराउंड करती है क्या, या फिर हम लिख सकते हैं Osteon consist of concentric bones layer, इन्हें हम क्या कहते हैं? लेमेला। सेकंड एमसीक्यू आपका रेडी हो गया। इसके बाद में लेमिला को जो सराउंड करता है, एमसीक्यू किस फॉर्म में आएगा देखिए, Lamella surrounds a long central canal, इसे हम क्या बोलेंगे? हैवर्जन कैनाल।
ठीक है, हेवर्जन कैनाल के बारे में पूछे तो इस प्रकार का एमसीक्यू आपके बन सकता है कि लेमेला के सराउंड में आपको लॉन्ग सेंट्रल कैनाल मिलती है, उसी का नाम क्या है, तो नाम क्या रहता है इसका, हेवर्जन कैनाल। ठीक है, हेवर्जन कैनाल को हम जो है किस और भी क्या बोल सकते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल, लॉन्गिट्यूडिनल कैनाल भी कहते हैं इसको हम। और इसके साथ में इसको हम एक नाम और देते हैं क्या, न्यूरोवास्कुलर कैनाल। तो वहाँ पे जब अपनी रेगुलर क्लासेस के अंदर जब हम वहाँ पे आपको मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम पढ़ाया गया है, वहाँ पर एकदम ब्रीफली इनको सब इमेज के अंदर समझा समझा के यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया गया ताकि आपके बिल्कुल भी डाउट ना बचे कौन कैसे फॉर्म हो रहा है, कौन कैसे यहाँ पे डेवलप हो रहा है। ठीक है, तो ये तो अपना क्या एक डेमो है यहाँ पे अपनी क्लासेस के बारे में कि वहाँ पे अपनी क्लासेस के अंदर क्या क्या समझाया गया है। ठीक है, चलिए हेवर्जन कैनाल समझ में आ गया आपको। अब तो यहाँ से आप क्या पूछा है कि कनेक्शन बताइए हेवर्जन कैनाल का, कि भाई हेवर्जन कैनाल किसके साथ कनेक्शन बना रही है। ठीक है, कैनालिकुलाई, वॉकमैन कैनाल, ओस्टियोन या सेंट्रल कैनाल। तो देखो ओस्टियोन के साथ में तो कौन बना रहा है, लेमेला बना रहा है। हेवर्जन के साथ कौन बनाएगा, तो देखिए next, these Haversian canal are joined by a transverse canal known as Volkmann canal. आ गया समझ में? वॉकमैन कैनाल्स कैसी रहती है, ट्रांसवर्स में रहती है और ये क्या करती है, हेवर्जन कैनाल्स के साथ में जॉइंट होती है। और ये जो वॉकमैन कैनाल है ये किससे जॉइंट करती है, वॉकमैन कैनाल क्या करती है, जो न्यूरोवेस्कुलर बंडल्स होते हैं उसको कनेक्ट करवाती है, connect with endosteum to periosteum. तो ये कुछ यहाँ पे कैनाल्स रहती है आपकी बोन के अंदर। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे लॉन्गिट्यूडिनल और ये जो मैंने आपको, आपको बताया है यहाँ पे ट्रांसवर्स कैनाल, ये कैसे होता है। तो देखिए सबसे पहले मैं बना रहा हूँ यहाँ पे हेवर्जन कैनाल, तो ये जो लॉन्गिट्यूडिनल कैनाल होती है, ठीक है, ये आगे जाके इसके सराउंडिंग ऊपर क्या बनेगा, ये क्या रहती है, ऐसे रहती है, ठीक है, एक दूसरे के साथ में। ये यहाँ पे जो मैंने बताया है वो मैंने आपको यहाँ पे और ज़्यादा बायोप्सी करके बताया गया है, उसको जूम करके बताया, ठीक है। ऐसे कैसा रहता है, सराउंडिंग रहती है, गोल गोल रहती है, ठीक है। तो इस सिस्टम को जो हम बोलेंगे, इसको हम क्या बोलते हैं, हैवर्जन सिस्टम। तो ये कौन हो गई, हैवर्जन कैनाल। और ये जो ट्रांसवर्स कैनाल होती है ये कौन सी हो गई, वॉकमैन, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो बोन के अंदर कैनाल्स रहती है। तो इस एमसीक्यू का अपना आंसर क्या रहेगा, connection of Haversian canal by Volkmann's canal. Answer क्या रहेगा, option number B. Heberden's arthropathy effects, ठीक है, हेबर्डन आर्थ्रोपैथिक अफेक्ट किसको अफेक्ट करती है, हेबर्डन्स आर्थ्रोपैथी। लंबर स्पाइन को, सैक्रोइलाइक जॉइंट को, डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट को, या फिर नी जॉइंट को। तो ये जो टॉपिक है हेबर्डन आर्थ्रोपैथी, ये आपने ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के अंदर वहाँ उनसे रिलेटेड अपना ये टॉपिक है, ठीक है। डिजीज मेरी जो है वो ये कंप्लीट यूट्यूब के ऊपर ही पढ़ाई हुई है, तो आप वहाँ पे जाके इसको कंप्लीट देख सकते हैं। अपन केवल किसकी बात करेंगे, हेबर्डन्स नोड के बारे में देखेंगे, उसके साथ में एक और एमसीक्यू बनता है, उसका अपन यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। देखो दो तीन चीज़ों को साथ साथ में पढ़ने का रीज़न यही है मेरा, ऐसे नहीं है कि मैं केवल सिंगल सिंगल एमसीक्यू आपको सोल्व नहीं करा सकता, मगर उससे क्या होता है कि आप कुछ टाइम बाद में मेरी क्लास को भूल जाओगे। मगर क्या रहता है कि साथ साथ में जो सिमिलर टॉपिक्स रहते हैं उनको साथ में ही पढ़ लेते हैं तो आपका एक तो रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, साथ साथ में वहाँ से क्या एमसीक्यू बनेगा, कैसा एमसीक्यू बनेगा, ये भी आपको पता लग जाएगा, ठीक है। ऐसे नहीं कि कंप्लीट थ्योरी क्लास यहाँ पे चल रही है, एमसीक्यू फॉर्म के अंदर थ्योरी क्लास चल रही है, तो वो आपको नेक्स्ट टाइम जब आप अपना रिवीजन करोगे या फिर नेक्स्ट टाइम आप जब नोट्स पढ़ोगे तो आपको मेरी क्लास याद आएगी, वहाँ पे आपको पता लगेगा कि हाँ सर ने यहाँ पे जो है इस एमसीक्यू के बारे में सर ने बताया था। तो हो सकता है आप, आपने वहाँ पे एमसीक्यू मार्क नहीं किया होगा, मगर फिर बाद में आप जब वो पढ़ोगे तो अपने नोट्स के अंदर भी आप उसको एमसीक्यू मार्क करोगे। फिर आप जब सेकंड थर्ड टाइम उसका रिवीजन करोगे तो आपके पास में एकदम प्रिसाइज नोट्स हो जाएंगे आपके खुद के। तो फिर आप main main topics, main main lines को, हेडिंग्स को देखो एग्जाम के अंदर, टाइम बचेगा आपका और कॉन्फिडेंस भी बूस्ट रहेगा उससे। तो देखिए जो हेबर्डन आर्थ्रोपैथी होती है जो कहाँ पे अफेक्ट डालती है, तो डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट के ऊपर। कहाँ इफेक्ट डालेगी, तो डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट को। यहाँ पर हेबर्डन आर्थ्रोपैथी नहीं तो आपको एमसीक्यू में नोड भी देखने को मिल सकता है। कहाँ पर होता है ये, distal L distal interphalangeal joint के अंदर, जिसको अपन शॉर्ट के अंदर क्या लिखते हैं, D I P, distal interphalangeal joint, ठीक है। डीआईपी के अंदर देखने को मिलता है। और ये कौन सी कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है, तो ऑस्टियोआर्थराइटिस।
ओस्टियोआर्थराइटिस वाली कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है। जब ओस्टियोआर्थराइटिस के अंदर डी डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट का इन्वॉल्वमेंट होता है तो वहाँ पर थोड़ा आपको स्वेलिंग जैसे आपको नोड्स देखने को मिलेंगे, उभा, उभार देखने को मिलेगा आपको, वो क्या होता है, हेबर्डन नोड। इसी के सिमिलर एक और कंडीशन होती है जिसे अपन क्या बोलते हैं, बुचार्ड नोड। ये कहाँ पर होता है, प्रोक्सिमल इंटरफेलेंजियल जॉइंट के साथ में। इसे अपन क्या बोलेंगे, पी आई पी और डी आई पी। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये देखिए, ये क्या बना रहा हूँ मैं, अपनी फैलेंजेस बना रहा हूँ। फिर यहाँ पे ये आपका क्या आ गया, पाम का एरिया आ गया यहाँ पे, ठीक है। अदर यहाँ पे दूसरी वो सब रहती है यहाँ पे, ठीक है, दूसरी फिंगर्स हो गई। अब देखिए सबसे पहले अपन इसमें देखते हैं, ये देखो क्या हो गया, ये वाला जो एरिया है ये प्रोक्सिमल होगा, ये इसके डिस्टल होगा, ये इसके भी डिस्टल होगा, मतलब डिस्टल मोस्ट पार्ट कौन सा हो गया। देखिए ये हमारी बॉडी है, बॉडी के जो ये आपने क्या कर दिया, यहाँ से हमने एक हैंड निकाल दिया, ठीक है, अपने हैंड होता है, ठीक है। अब जो मीडियल साइड के जो जितना पास में होगा वो उतना ही उसको हम क्या बोलेंगे, प्रोक्सिमल, और जो जितना दूर होगा वो उस स्ट्रक्चर के वो रिलेटेड क्या रहेगा, डिस्टल रहेगा। तो ये आपको बात ध्यान में रखनी चाहिए एमसीक्यू सोल्व करने से पहले। अब देखिए यहाँ पे क्या बताया गया, डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट, मतलब ये तो क्या होगा, यहाँ पर डिस्टल कौन सा है, लास्ट वाला डिस्टल है, तो ये जो डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, आउट साइड में आपको थोड़ा हल्का सा यहाँ पे स्वेलिंग जैसा आपको देखने को मिलेगा, मतलब उभार देखने को मिलेगा यहाँ पे। इसे अपन ने क्या कहा, ये क्या हो गया, हेबर्डन नोड। और ये जो यहाँ पे प्रोक्सिमल इंटरफेलेंजियल जॉइंट के पास में आपको उभार देखने को मिले, ठीक है, और ये क्या हो गया, इसे हमने क्या बोल दिया, बुचार्ड नोड। आगे आपके समझ में बाकी जो स्वान नेक, स्वान नेक डिफॉर्मिटी है, जेड डिफॉर्मिटी है, ठीक है, ये सब मेरी यूट्यूब क्लासेस के अंदर पढ़ाया हुआ है प्रीवियसली, ठीक है। अगर आप कहोगे कमेंट्स के अंदर तो मैं फिर से इन्हें एक बार रिपीट कर दूंगा। Next MCQ, Monteggia fracture is, Monteggia fracture के बारे में पूछा है आपसे, मोंटेजिया फ्रैक्चर क्या होता है। तो देखिए fracture of distal radius with dislocation of head of ulna, कि क्या बता रहा है कि एक तो डिस्टल रेडियस का फ्रैक्चर होना, तो चलिए हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, रेडियस बना लेते हैं, और सेकंड हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, अल्ना भी बना लेते हैं, ठीक है। क्या बताया गया कि डिस्टल रेडियस, तो ये कौन सा पार्ट हो गया, ये पार्ट हो गया आपका प्रोक्सिमल पार्ट हो गया, ये कौन सा पार्ट हो गया, डिस्टल पार्ट हो गया, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। आगे आपका क्या आ जाएगा, ह्यूमरस बोन आ जाएगी आपके यहाँ पे। चलिए यहाँ पे क्या बोला है, फर्स्ट पार्ट में क्या बोला है कि डिस्टल रेडियस का यहाँ पे क्या हो गया, फ्रैक्चर हो गया है और डिसलोकेशन हो गया किसका, हेड ऑफ अल्ना का। तो हेड अल्ना का हेड किधर है, इस साइड में है, ओके। सेकंड ऑप्शन क्या बता रहा है, fracture of proximal third of the ulna with dislocation of the head of the radius. यहाँ पर इसने क्या बताया है, बी ऑप्शन के अंदर क्या बताया है, कि जो प्रोक्सिमल थर्ड पार्ट है, ठीक है, अगर इस अल्ना का अगर हम यहाँ पर first part, second part, third part, ठीक है, अगर हम इस प्रकार से डिवाइड करें तो ये कौन सा पार्ट हो गया, फर्स्ट पार्ट ये हो गया, सेकंड पार्ट ये कौन सा हो गया, थर्ड पार्ट, ठीक है। तो क्या बताया गया है कि प्रोक्सिमल थर्ड ऑफ अल्ना में क्या देखने को मिला, फ्रैक्चर देखने को मिला, मतलब यहाँ कहीं पे क्या हो गया है, फ्रैक्चर हो गया है अल्ना के अंदर, और जो रेडियल का जो हेड है वो क्या हो गया, डिसलोकेट। चलिए नेक्स्ट देखिए, fracture of distal part of the ulna with dislocation of head of the radius. यहाँ पे डिस्टल पार्ट ऑफ अल्ना में फ्रैक्चर हो गया, थर्ड के अंदर बता रहा है, और रेडियल हेड का डिसलोकेशन हुआ है। नेक्स्ट देखिए, fracture of proximal one third of radius and dislocation of head of radius. यहाँ पे दोनों ही बात आपकी किस लिए किससे की गई है, रेडियस से बात की गई है। चलिए अब आप अपना आंसर यहाँ पे सजेस्ट कीजिए। कुछ टाइम बाद में हम जो है जैसे जैसे एग्जाम नियर बाई आएगा हम लाइव क्लासेस रखेंगे, तो वहाँ पर मैं आपके आंसर्स देखूंगा भी। अभी तो जैसे अपने रिकॉर्डेड क्लासेस रहती है यूट्यूब के ऊपर, तो वहाँ पे इतना पॉसिबल नहीं रह पाता है। आप कमेंट्स तो आप वैसे भी नहीं करते, आपको तो सब पता होता है, अच्छी बात है, डाउट्स नहीं है तो शायद मेरी क्लासेज ही ऐसी होती है कि आपके कुछ डाउट्स नहीं बचते। तो पूछा किसके लिए गया है, मॉन्टेजिया फ्रैक्चर के लिए आपसे पूछा गया है। क्या रहेगा आपका आंसर? तो देखिए यहाँ पर जो है आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर रहेगा। क्या बताया गया है कि फ्रैक्चर होगा कहाँ पे, प्रोक्सिमल थर्ड ऑफ अल्ना के अंदर, और डिसलोकेशन आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, हेड ऑफ द रेडियस के अंदर, ठीक है। आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। और देखिए इस एमसीक्यू को और थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाया जाए तो यहाँ पे देखो रेडियस की जगह आपको ये ऑप्शन में दिया हुआ देखने को मिल सकता था, प्रोक्सिमल रेडियो अल्नार जॉइंट, ठीक है, ये भी आपको ऑप्शन में देखने को मिल सकता था। नेक्स्ट यहीं से एक एमसीक्यू निकलेगा और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और आएगा तो वो कुछ ही बच्चों को आएगा कि जब मोन्टेजिया फ्रैक्चर होता है तो कौन सी नर्व डैमेज होती है, कौन सी नर्व डैमेज होगी यहाँ पे, पोस्टीरियर इंट्रा ओसियस नर्व, और क्या नाम रहेगा, पोस्टीरियर इंट्रा ओसियस नर्व यहाँ पे क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी। मोन्टेजिया फ्रैक्चर को हम ये भी एग्जाम के अंदर आपसे पूछ सकता है कि इसका लाइक एमसीक्यू के अंदर ही पूछेगा तो नहीं, मगर जैसे कॉमन सेंस की बात है, क्या क्या आ सकता है क्वेश्चन में कि हाइपर प्रोनेशन इंजरी किसे कहते हैं।
हाइपर प्रोनेशन इंजरी भी किसको कहते हैं, मोन्टेजिया फ्रैक्चर के अंदर। देखिए हम क्या करेंगे, अपने जब हाथों को दोनों एक्सटेंड करते हैं और हाथ कैसे रहे, प्रोन पोजीशन में रहे, ठीक है। हैंड को सुपाइन और प्रोनेशन आप सभी को पता है, प्रोनेशन के अंदर रखें और एक्सटेंड रहते हैं। फिर अगर कोई गिरता है तो वहाँ पर जब फ्रैक्चर होगा हैंड के अंदर तो आ, कहाँ पे होगा ये फ्रैक्चर, आपको ऑप्शन नंबर बी वाली जगह पे फ्रैक्चर देखने को मिलेगा। इस फ्रैक्चर को हम क्या कहेंगे, मोन्टेजिया फ्रैक्चर। समझ में आ गया? दो तीन एमसीक्यूज और निकाल लिए हमने यहाँ से खींच के। चलिए, तो यहाँ पर आपको एक इमेज दिखाई दे रही है। इमेज किसकी है, मोन्टेजिया फ्रैक्चर की। यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि अल्ना जो है वो कंप्लीटली फ्रैक्चर हो गई जस्ट बिलो द एल्बो। तो ये कौन सा हो जाएगा, third part of the third proximal part, ठीक है। इसके हमें क्या बताया गया है कि radius dislocated from the joint with the humerus, मतलब रेडियो अल्नर जॉइंट का भी क्या देखने को मिला है, डिसलोकेशन। तो रेडियस जो बोन हो गई है वो डिसलोकेट हो गई है और ये फ्रैक्चर कौन सा है, मोन्टेजिया फ्रैक्चर। कंफ्यूज नहीं होगी। तो चलिए मैं आपसे यहाँ पे एक फीडबैक चाहूँगा कि अगर जो मेरी क्लास के अंदर जैसे मैं अभी हम, आपको मैंने इमेज के साथ में ही एमसीक्यू समझाया है, आपको इस प्रकार से समझना आपको बेहतर लगता है तो आप मुझे कमेंट के अंदर बताइए, ताकि मैं आपको क्या करूँगा, एमसीक्यू सेशन नहीं है अपना, क्वेश्चन में एमसीक्यू वाले नहीं लेके आऊँगा, जो इमेज बेस्ड एमसीक्यू मैं यहाँ पे नहीं लेके आऊँगा, क्योंकि आपके kgmu का भी है, nimhans का भी मैं साथ में करवा रहा हूँ, kgmu का भी साथ में करवा रहा हूँ और norcet प्री भी साथ में है। norcet के अंदर आते हैं, इमेज बेस आते हैं, जरूर आते हैं, मगर इतने आजकल नहीं पूछते हैं। तो इमेज बेस अपना नहीं है, पहले मैं बता रहा हूँ। अगर आपको समझने के अंदर आपको इमेजेज चाहिए, लाइक जैसे फ्रैक्चर हो गया या फिर कोई स्ट्रक्चर हो गई, जैसे कैलोट्स ट्रायंगल के बारे में पूछ लिया तो उसकी इमेज भी मैंने बता रखी है पहले, तो जैसे वो एग्जाम के अंदर आपको इमेज के अंदर पूछ लेते हैं, तो मैं आपको मेरे एक्सप्लेनेशन के अंदर उसको ऐड कर सकता हूँ अगर आप चाहो तो, ठीक है। जैसे मैंने इस प्रकार से किया है आपके, अब डाउट नहीं आएगा, लाइफ टाइम डाउट नहीं आएगा मोन्टेजिया फ्रैक्चर से रिलेटेड कि कहाँ होता है, किस प्रकार से होता है और क्या करना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये आप समझ चुके हो मोन्टेजिया फ्रैक्चर के बारे में। इसके बारे में मुझे आप बताना ज़रूर कि ऐसा आपको सही लगेगा या फिर जो नॉर्मल क्लासेस चलती है वैसे ही आपको पढ़ाया जाए। इसके अलावा जिन बच्चों को कंप्लीट सिक्स मंथ के लिए कोचिंग चाहिए या फिर एक norcet एग्जाम के लिए एक टेस्ट सीरीज प्लान चाहिए, ठीक है, मेनली तो टेस्ट सीरीज प्लान यहाँ पर जो norcet के लिए क्रैश कोर्स भी है उसके लिए आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, वहाँ पर आपको उस क्रैश कोर्स के बारे में बताया जाएगा, पूरा डेमो क्लासेस वहाँ पे उपलब्ध है। बाकी norcet के लिए जो प्लान है six month daily regular test series के लिए ये अमाउंट हमने रखा है, काफ़ी एकदम अफोर्डेबल प्राइस है। नीचे आप हमारे सपोर्टिव नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। सपोर्टिव नंबर है nine five triple eight five six seven seven four.
एमसीक्यू देखिए, a pregnant woman age 30 year after trauma feeling tingling pain and numbness at the tip of the thumb, index finger and middle finger. देखो एक 30 ईयर फीमेल है आपके पास सामने और ट्रॉमा हुआ उसके साथ में, और अभी क्या हो रहा है, टिंगलिंग पेन सेंसेशन है, नंबनेस है साथ में, और tip of thumb, index and middle finger पे क्या हो रहा है, यहाँ पर पेन भी देखने को मिल सकता है। पेन और थंबनेस यहाँ पे कंबाइंड में चल रहा है। On examination doctor presses between wrist joint for 30 second. अब जब एग्जामिनेशन कर रहे हैं कि भाई हुआ क्या उसके साथ में, तो डॉक्टर ने क्या किया, थंब, उस डॉक्टर ने क्या किया, प्रेस किया कहाँ पे, रिस्ट जॉइंट को 30 सेकेंड्स के लिए। तो क्या हुआ, and the patient develop more pain. Patient को क्या हुआ, ज़्यादा पेन हुआ, कहाँ पे, वहीं पे सेम जगह middle finger, index finger and thumb के ऊपर। What is the diagnosis made by health care provider. अब यहाँ पे जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर ने क्या डायग्नोसिस बनाया है, कार्पल टनल सिंड्रोम है ये, क्यूबिटल टनल सिंड्रोम है, टार्सल टनल सिंड्रोम है, या फिर प्रोनेटर सिंड्रोम है। क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पर? तो देखिए यहाँ पर क्या आपसे आ, कह सकते हैं कि आपसे भी पूछा गया है कि डायग्नोसिस क्या होगा। तो देखिए हम डॉक्टर नहीं हैं सभी, हम आ, मुझे भी अच्छे से पता है, आप सभी को अच्छे से पता है, हम क्या है, नर्सिंग ऑफिसर्स हैं, ठीक है, आप फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर्स, ठीक है, आप एस्पिरेंट्स हो अभी, ठीक है, या फिर आप कहीं पे लगे हुए हो, आपके आपके ड्रीम जगह पे जाना है जहाँ पे आप रिलेटिव हो, जहाँ से आप रहते हो वहाँ पे जाना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि प्रिपरेशन तो करनी होगी, मगर देखो आपको भी जो है वो एग्जाम के अंदर बहुत बार साइन एंड सिम्टम्स से लेके आपको फिर डिजीज कंडीशन पूछ ली जाती है, ठीक है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट एमसीक्यू के अंदर ही पूछा था कि वहाँ पे अपना आंसर क्या था, विटामिन डी की इंक्रीज हुआ था अपना लेवल, तो उसके अंदर क्या था, साइन सिम्टम्स देके या फिर लेबोरेटरी फाइंडिंग देके आपको पूछ लिया था। तो इस प्रकार के एमसीक्यूज आपके आएंगे एग्जाम के अंदर। अगर कोई सोच रहा है कि आ, ये तो एमसीक्यूज जो है वो ये डायग्नोसिस वगैरह काम तो अपना थोड़ी है, अपना काम तो नर्सिंग केयर रिलेटेड है, मगर आपको प्रॉब्लम समझ में आएगी तभी तो आप उसके रिगार्डिंग अच्छी नर्सिंग केयर दे पाओगे, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ पे इससे पूछोगे उससे पूछोगे यार मुझे इसमें क्या करना है बता दो, तो फिर वो चीज़ तो सही नहीं होती ना, क्योंकि आप भी तो सिलेक्ट होके जा रहे हो वहाँ पे, तो आपको भी पता होना चाहिए कि डायग्नोसिस जो है वो क्या हो सकता है, किस प्रकार से हम बना सकते हैं, ठीक है। अपना खुद का लेवल भी हमें अप करके रखना है, और जो ईजी एमसीक्यूज होते हैं, ईजी टॉपिक्स होते हैं, उन्हीं के डायग्नोसिस जो है हमसे पूछे जाएंगे, और ज़्यादा जो डीप एमसीक्यूज होते हैं या फिर जो हार्ड एमसीक्यूज होते हैं वो लेवल अपना अभी तक नहीं पहुंचाया गया है। लाइक जो एमसीक्यूज पूछते हैं एम्स के अंदर, वहाँ पे उतना डीप अभी नहीं पूछा गया है। तो जो छोटे एमसीक्यूज होते हैं डायग्नोसिस वाले वो आपसे पूछे जाएंगे। यहाँ पर भी आपका आंसर जो है वो एकदम सिंपल आंसर है, सभी का पढ़ा हुआ है, मगर हो सकता है कि ये जो एमसीक्यू मैंने पूछा है इस फॉर्म में आपने ये एमसीक्यू नहीं पढ़ा हो। तो देखिए यहाँ पर जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा कार्पल टनल सिंड्रोम। यहाँ पर क्या हुआ, देखो रिस्ट जॉइंट को प्रेस किया था, तो देखो रिस्ट जॉइंट को जब हम प्रेस करेंगे तो एक यहाँ पे नर्व होती है, कौन सी नर्व, मीडियन नर्व।
तो ठीक है, मीडियन नर्व पे जब कंप्रेशन होगा तो क्या देखने को मिलेगा आपको, कार्पल टनल सिंड्रोम। ठीक है, सीधा सीधा आंसर है कि कार्पल टनल सिंड्रोम के अंदर कौन सी नर्व पे कंप्रेशन होता है, कौन सी नर्व में इंजरी हो सकती है, फिर कंप्रेशन होगा या पेन होगा, तो मीडियल नर्व यहाँ पे इन्वॉल्व होती है। तो फर्स्ट एमसीक्यू, फर्स्ट एमसीक्यू में नेक्स्ट एमसीक्यू क्या था, median nerve carpal tunnel syndrome में मीडियन नर्व। मीडियन नर्व कहाँ पे मिलेगी आपको, रिस्ट जॉइंट के अंदर। तो एमसीक्यू नंबर थ्री। ठीक है, देखिए कितने एमसीक्यू निकलते हैं अपने इस एक टॉपिक में से। हो गए आपके तीन टॉपिक। कार्पल टनल सिंड्रोम का टॉपिक भी कंप्लीट है, क्योंकि इसके अंदर आपको किस प्रकार के साइन सिम्टम्स आपको इस एमसीक्यू के अंदर ही दे दिए हैं। कार्पल टनल सिंड्रोम यहाँ से कंप्लीट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्यूबिटल टनल सिंड्रोम। तो देखो क्यूबिटल टनल सिंड्रोम है, ये किससे रिलेटेड होता है, तो अल्नार नर्व से। तो सेकंड एमसीक्यू का सेकंड ऑप्शन और उसका आंसर आप सभी के सामने है। अल्नार नर्व का यहाँ पे क्या होगा, कंप्रेशन होगा। ठीक है, ये भी आप कहाँ पे देख सकते हैं, एट रिस्ट। ठीक है, एट रिस्ट आप इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए टार्सल टनल सिंड्रोम। तो जो टार्सल टनल सिंड्रोम है इसके पीछे जो है वो कौन सी नर्व रिस्पॉन्सिबल रहती है, तो ये रहती है आपका पोस्टीरियर टिबियल नर्व। कौन सी रहती है, पोस्टीरियर टिबियल नर्व। कहाँ पर रहती है, behind the below medial malleolus के पास में यहाँ पे नर्व कंप्रेस होती है, तो वहाँ पे क्या होता है, टार्सल टनल सिंड्रोम। इसके बाद में एक और सिंड्रोम आपको देखने को मिलता है जिसका क्या नाम होता है, थोरेसिक आउटलेट सिंड्रोम। तो जो थोरेसिक आउटलेट सिंड्रोम है इसके लिए क्या रिस्पॉन्सिबल होता है, C eight to T one. ठीक है, C eight to T one यहाँ पे क्या होती है, नर्व यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल रहती है। साथ में हम ये भी कह सकते हैं कि ब्रेकियल प्लेक्सस का कौन सा एंड, लोअर एंड इसके अंदर इन्वॉल्व होता है। और वेसल्स का आपको पूछे कि कौन सी वेसल्स यहाँ पे इन्वॉल्व हो सकती है, तो सब क्लेवियन वेसल्स। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, एक और होता है जिसको अपन बोलते हैं मेरेल्जिया पैरास्थेटिका। तो ये जो कंडीशन होती है इसके अंदर कौन सी नर्व इन्वॉल्वमेंट होती है, तो lateral cutaneous nerve of thigh. ठीक है, क्या इन्वॉल्व होता है, lateral cutaneous nerve of thigh यहाँ पे क्या होगी, इन्वॉल्व होती है। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट एक और देखने को मिलता है मॉर्टन्स, मॉर्टन्स मेटाटार्सल्जिया, मेटाटार्सल्जिया। तो ये जो प्रॉब्लम है ये कहाँ पे देखने को मिलती है, इंटरडिजिटल नर्व कंप्रेशन से।
जब इंटरडिजिटल नर्व का कंप्रेशन होगा तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, मॉर्टन्स मेटाटार्सल्जिया। और यहाँ पे अगर देखें कहाँ पे स्पेशली इसके लोकेशन देखें तो थर्ड एंड फोर्थ टो के पास में इसका क्या होगा, कंप्रेशन होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, ये हो गया आपके एमसीक्यू, कुछ टेन के अराउंड एमसीक्यू हो गए एक ही एमसीक्यू के अंदर। इंपॉर्टेंट है ये अपना टॉपिक आज का। इसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन और दिया गया है प्रोनेटर सिंड्रोम। तो देखो प्रोनेटर सिंड्रोम जो है किसको बोलेंगे अपन, कार्पल टनल सिंड्रोम के सिमिलर ही होता है क्या, प्रोनेटर सिंड्रोम। इसे हम जो है also known as pronator syndrome भी कह सकते हैं। Carpal tunnel syndrome is also known as pronator syndrome, ठीक है। मगर जब आपको दोनों ऑप्शंस के अंदर दे रखा होता है तो आपकी प्रायोरिटी किस पे जाएगी, कार्पल टनल सिंड्रोम के ऊपर। नेक्स्ट देखिए क्यूबिटल टनल सिंड्रोम, तो इसका भी एक यहाँ पे और एक नेम दिया गया है क्यूबिटल टनल सिंड्रोम का। तो क्यूबिटल टनल सिंड्रोम का दूसरा नाम क्या होता है, Guyon's carpal syndrome, also known as Guyon's carpal syndrome, ठीक है। तो ये कुछ एमसीक्यूज थे आज की क्लासेस से। इसी के साथ ही आज की अपनी क्लास को हम कंप्लीट करेंगे। अगर कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप हमें बता सकते हैं कमेंट्स के अंदर, ठीक है। और अगर आपके कमेंट्स नहीं आ रहे हैं तो मुझे, मैं ये सोच के चलूँगा कि हाँ मेरी क्लासेज जो हैं सभी बच्चों के अच्छे से समझ में आ रही है, उनका कोई डाउट्स नहीं बच रहे हैं पीछे, ठीक है। तो देखिए आज के सेशन के अलावा भी आपके कोई डाउट हो, आपका कोई टॉपिक है समझ में नहीं आया हुआ, तो उसके रिगार्डिंग आप कमेंट कर सकते हैं, वो मैं यहाँ पे आपको पढ़ा दूंगा within next two to three days के अंदर, ठीक है। तो आप उसके अंदर आप, आप कमेंट के अंदर आप वो बता सकते हो अगर आपको कोई एमसीक्यू नहीं समझ में आया नर्सिंग से रिलेटेड किसी भी सब्जेक्ट का, ठीक है, कोई भी टॉपिक आप मेरे सामने लेके आ सकते हो, मैं उसको अच्छे से आपके सामने डिफाइन कर दूंगा, अच्छे से समझा दूंगा, क्वेश्चन फॉर्म में समझाऊंगा। और चलिए ये हो रहा है कि क्वेश्चन फॉर्म के अंदर समझेंगे। चलिए thank you, करते रहिएगा, कीप ग्राइंडिंग, थैंक यू.